1500 करोड़ रुपए का घोटाला है। इस घोटाले के बारे में बता दें, सबसे बड़ी बात अब जो बात निकल के आई, kejriwal इसलिए बाहर घर से बाहर नहीं निकले, आपने देखा होगा तीन दिन बिल्कुल खामोश रहे हैं। शराब नीति जब वो वाली जो इन्होंने स्पेशल लाए थे, जब वो बंद करे, उसके बाद भी इन्होंने घोटाला जारी, जारी रखा। घोटाले, मीटर घोटाला, बस घोटाला, टैक्सी का घोटाला, कापी किताबों का घोटाला, हॉस्पिटल में घोटाला, टीचर्स में घोटाला, जो भर्ती मतलब घोटाले घोटाले, जैसे वो चौटाला था ऐसे इनका नाम जो है घोटाला रख दिया जाए। तमाम शासक ऐसे हुए तुगलक वगैरह जिनको खींच के निकाला गया, ये सलाखों के पीछे होंगे, निश्चित तौर पर होंगे। आपको बताना, शराब में अगले ने इतना बुरा हालत की है कि जाने कितने लोग मर गए, उन सब की आह निकल रही है। आपको जब ये जेल जाएंगे तो लोगों की छाती ठंडी होगी, एक दीपावली फिर होएगी। अब
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। जहां एक शराब घोटाले को लेकर के तमाम जांच एजेंसियां लगातार कार्रवाई कर रही है और आम आदमी पार्टी की नींद उड़ी हुई है। इस वक्त आम आदमी पार्टी के तमाम बड़े नेता, फिर चाहे हम मनीष सिसोदिया की बात करें या फिर संजय सिंह की बात करें, ये ऑलरेडी शराब घोटाला मामले को लेकर के इस वक्त जेल में है। तो वहीं Arvind kejriwal को भी ईडी ने समन जारी किया। वो अलग बात है कि Arvind kejriwal आज ईडी के दफ्तर में हाजिर नहीं हुए। इस बीच बड़ी खबर ये भी आ रही है कि इस घोटाले को लेकर के तो जांच एजेंसियां जांच अपनी कर ही रही है, लेकिन दिल्ली में एक और शराब घोटाला हुआ है और ये घोटाला 1500 करोड़ रुपए का घोटाला बताया जा रहा है। ऑलरेडी CBI इस पर अपनी जांच शुरू कर चुकी है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि जब दिल्ली में एक शराब घोटाले को लेकर के आम आदमी पार्टी के तमाम दिग्गज नेता इस वक्त जेल में हैं, तो जब इस दूसरे यानी कि शराब घोटाला 2.0 को लेकर के जांच एजेंसियां जो हैं कार्रवाई शुरू करेगी, तब आखिर आम आदमी पार्टी की कितनी टेंशन बढ़ने वाली है। तो इस मामले को लेकर के चर्चा करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय सर। सर, स्वागत है आपका। सवाल यही कि जिस तरीके से खबर ये सामने आ रही है कि एक और शराब घोटाला है जो कि दिल्ली में ही हुआ है और इसको लेकर के CBI जांच शुरू कर चुकी है, 1500 करोड़ रुपए का ये घोटाला सामने आ रहा है, क्या कहेंगे इस पे? आपको क्या लगता है कि और कितने घोटाले जो हैं वो आम आदमी पार्टी की सरकार ने कर रखे हैं?
देखिए, अगर देखा जाए तो इनका नाम, अ, लिम्का बुक में और गिनीज बुक में आएगा। जितने घोटाले सरकार ने किए, इतना घोटाले किसी ने किए। दुनिया के इतिहास में कोई पार्टी भी इतनी बदनाम नहीं हुई जिसमें अच्छे लोग रहे हों और कुछ ही लोगों ने मिल करके एक किचन कैबिनेट बना करके, मतलब घोटालों का इतने घोटाले हैं कि पूछिए नहीं, हर तरफ घोटाले घोटाले इनके यहाँ।
दूसरी आपको बता दें, 1500 करोड़ रुपए का घोटाला है। इस घोटाले के बारे में बता दें, सबसे बड़ी बात, अब जो बात निकल के आई, kejriwal इसलिए बाहर घर से बाहर नहीं निकले, आपने देखा होगा 3 दिन बिल्कुल खामोश रहे हैं। एक तो वो डर गए, दूसरी बात वो ये चाह रहे थे कहीं अज्ञातवास में चले जाएं, डर रहे हैं, तो सब लोगों ने समझाया चिंता मत करो, हम सब लोग हैं। तब बा मुश्किल में फिर वहाँ नहीं गए और जाके सुबह, और इनको जाना था और प्रदेशों में, वहाँ पर भी। उसकी वजह यह है, इनको ये मालूम हो गया 1500 करोड़ रुपए वाला जब पूछा जाएगा। एक चीज़ और क्लियर आई है, हुई है, वो ये हुई है कि जिस समय नीति नहीं बनी थी तब इन्होंने खूब घोटाला किया, तब इनकी इनसे तय होके ब्रांड तय किया गया कौन ब्रांड बेचोगे, इस पे बहुत बड़ा कमीशन मिलता। उस कमीशन का भी तो अभी काउंटिंग हुई नहीं है कि ये ब्रांड, जब नीति आई तब इन्होंने यही किया। नीति के बाद जब ये शराब नीति जब वो वाली जो इन्होंने स्पेशल लाए थे, जब वो बंद कर दिया, उसके बाद भी इन्होंने घोटाला जारी, जारी रखा। तो घोटाले बाद जो आदमी होता है, एक कहावत है, ऐसा कोई सगा नहीं जिसको मैंने ठगा नहीं। एक ठग था, आपने सुना होगा। तो अब वही चीज़ यहाँ भी लागू हुई। जब ये नीति हट गई, ये हुआ कि इस नीति में बहुत ज़्यादा घपला हो रहा है, तब उसके बाद इन्होंने क्या किया कि जो छूट थी वो ख़त्म हो गई। तो होटलों में, रेस्टोरेंट में, बार में, इन सब जगह, चूँकि होटल, रेस्टोरेंट, बार, इनसे इनका इस पार्टी का विशेष रिलेशन है। इस पार्टी ने कुछ भी हो, एक के साथ एक फ्री, और शराब की दुकानें बढ़वा दी थी, ज़्यादा टाइम तक खुलती थी। जब ये नीति वापस हो गई, जब बहुत विरोध हुआ, उसके बाद भी इन्होंने जारी रखा कि जो छूट वगैरह है वो रेस्टोरेंट, बार वगैरह इन सब में जारी रही। अब उसमें CBI भी सनक गई और लोग सनक गए कि क्या वजह, वो पता चल गया। वह ये कि छूट जारी रही, इसमें हुआ क्या है कि जो शराब निर्माता हैं उन्होंने 10 से लेकर के 35 परसेंटेज थोक विक्रेताओं को, थोक विक्रेताओं ने फुटकर विक्रेताओं को 10 से 35 परसेंट, और सरकार को नकदी में लगभग 20 परसेंटेज गया। तो दो हिस्से में बटा है, एक हिस्सा पंजाब को चला गया और दूसरा हिस्सा आपको बताना जो कैश में गया, चूँकि delhi govt होशियार थी, उसने कैश में लिया, वो लगभग 20 परसेंट, 10 से 20 परसेंटेज, मतलब आप समझ लीजिए 1500 करोड़ रुपए का घोटाला, डेढ़ हज़ार करोड़ रुपए घोटाला। तो आपको बता रहे हैं कि एक कहावत है कि तू डाल डाल तो मैं पात पात। अगर कोई जांच करने वाली एजेंसी में लगे रहेंगे, चाहे जितना हो, वो जो आप सरकार थी kejriwal की गवर्नमेंट, पैसा निकालती रही शुरू से के लास्ट तक। अभी ब्रांड वाली बात भी आ गई, kejriwal भी इसीलिए डर गया, एक तो ब्रांड वाली 1500 करोड़ का वो 338 करोड़ रुपए का वो घोटाला। अब आप देखिए कितने घोटाले, मीटर घोटाला, बस घोटाला, टैक्सी का घोटाला, कापी किताबों का घोटाला, हॉस्पिटल में घोटाला, टीचर्स में घोटाला, जो भर्ती, मतलब घोटाले घोटाले। अगर इनका नाम बता रहे हैं आपको, जब आपको बता रहे हैं इनका नाम जो है जैसे वो चौटाला था, ऐसे इनका नाम जो है घोटाला रख दिया जाए। और इनका नाम काफ़ी लंबा है, kejriwal, Arvind kejriwal, ये नाम हटा करके सिर्फ घोटाला रख दिया जाए, ज़्यादा बढ़िया है। और आपको बता रहे हैं जैसे गाना नहीं था इलू इलू, ऐसे ये रात को गाते होंगे ईडी ईडी। जो आदमी सबको कहता था चौथा पास, बगैर पढ़ा लिखा राजा चौथा पास, उस वो जो सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा रावण बन रहा था, उसके नौ बुद्धियों के बाद इनके एक स्पेशल दसवीं बुद्धि kejriwal वाली, जो बुद्धि आप सुन ले बड़ी वो है, और वो बड़ा स्वामी भक्त होता है दसवीं बुद्धि वाला, और अपने मालिक का बात मानता है। अगर वो कहता है घाट जाओ तो घाट चला जाएगा। आप सुन ले वही पूजा एडिटेड डफर ये कहलाएंगे, एडिटेड डफर। ईडी का मतलब ये यही सोचना है, इनको रात को सपने भी आते हैं ईडी के नाम पर। और आपको बतलाना है कि ये बचेंगे नहीं। आप देखिएगा ज-, कुछ लोग ऐसे हुए हैं जैसे जो रूस का जार और तमाम शासक ऐसे हुए, तुगलक वगैरह, जिनको खींच के निकाला गया, ये सलाखों के पीछे होंगे, निश्चित तौर पर होंगे।
लेकिन जब ईडी इनको बुलाती है पूछताछ के लिए तब ये कहते हैं कि मैं स्टार प्रचारक हूं, मुझे किस हैसियत से बुलाया जा रहा है। ये भी इन्होंने बाकायदा ईडी को ये जवाब भेजा और जिसकी वजह से आज वो ईडी कार्यालय नहीं गए, इनसे पूछताछ होनी थी। क्या कहेंगे इस पर? क्योंकि खुद को ये कट्टर ईमानदारी का लेवल देते हैं, खुद को तो देते ही, अपने पार्टी को देते हैं, और आज जो तमाम इनके नेता इस वक्त जेल में हैं उनको भी कहीं ना कहीं ये कट्टर ईमानदार भी बताते हैं। इस पर क्या कहेंगे?
देखिए ऐसा है कि बड़े अफसोस की बात है, ये शख्स अपने को बहुत ओवर एस्टिमेट करता है। ये जब कुछ नहीं था तब ये उनके लिए नहीं कहता था, शीला दीक्षित के लिए उनकी बुराई करता था और लालू की भी बुराई करता था, हर एक की बुराई करता था, हर एक, हर एक की बुराई करता था। और हर एक के लिए क्या कहते हैं, जेल से इनको नीचे कर दो, इनको निकाल दो, इनको सस्पेंड, तुम्हारी बहुत बुरी हालत होगी। शीला दीक्षित के लिए बहुत गंदे गंदे शब्द यूज़ करते थे, मरने तक के यूज़ करते थे। लालू के लिए कि मैं इसके साथ, इसके साथ मंच में नहीं जाऊंगा, इसके उसमें खड़ा नहीं होऊंगा, ये घोटालेबाज है, सबको देशद्रोही सबको कहता था ये। और ख़ुद अपने लिए ये अपने आप को बिल्कुल, जबकि ये एक मुख्यमंत्री है, अगला भूल रहा है कि इसी देश में आप समझ लीजिए ये स्थिति रही है। यहाँ के एक ऑनरेबल चीफ जस्टिस पार्लियामेंट में सेन साहब लाए गए थे कटघरे में, सेन साहब कटघरे में। यहीं के चीफ मिनिस्टर लालू जो हैं वो जेल चले गए थे, लालू। और इनको पता नहीं क्या है, ये अपने आप को बहुत वो यहाँ से अंदाज़ लगा लिए, जो शख्स 26 जनवरी में राष्ट्रपति भवन के बगल में खड़ा हो गया था, हाथ ऐसे करने को था, ये कहिए कि बच गई, इज्जत बच गई।
तो आपसे ने जो आदमी अपने को प्रधानमंत्री राष्ट्रपति से ऊपर समझ रहा हो, एक बार एक कोरोना काल में गया तो मोबाइल चुपचाप चला रहा था और उसके बाद जब मोदी जी ने आंख में आंख मिलाई डांटा तो चुप हो गया और इसने वहीं से रिलीज़ कर दिया कि मैं कह रहा हूँ देखिए दिल्ली में लोग मर रहे हैं, जबकि दिल्ली में लोगों मर नहीं रहे थे, कहना नहीं चाहिए, इनकी लापरवाही से लोग मर गए थे और शराब में मरे। आपको बताना शराब में अगले ने इतना बुरा हालत की है कि जाने कितने लोग मर गए, उन सब की आह निकल रही है। आपको जब ये जेल जाएंगे तो लोगों की छाती ठंडी होगी, एक दीपावली फिर होएगी और आप वाले सबसे ज़्यादा खुश होंगे। वो सब कहना है किसी तरह से इनको जेल के अंदर भेज दो तो हम जमुना जी नहा लें।
फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के अजय पत्रकार जी ने अपनी राय रखी है और कहीं ना कहीं अगर हम शराब घोटाला मामले को लेकर के बात करें तो हालांकि ये जो नई शराब नीति है वो दिल्ली में बनी थी, लेकिन इसका जो मुनाफा कमाया गया, सूत्रों के हवाले से यही कहा जा रहा है कि इसका उपयोग न सिर्फ पंजाब में किया गया बल्कि गोवा के इलेक्शंस में भी इसका भरपूर उपयोग किया गया। इसी के साथ ही न सिर्फ दिल्ली के तमाम आप नेताओं पर इसका शिकंजा कस रहा है, बल्कि पंजाब में भी जो आम आदमी पार्टी के नेता हैं कुलवंत सिंह, उनके यहाँ पर भी बाकायदा ईडी की टीम पहुंची, वहां पर भी छापेमारी की। यानी कि ये शराब घोटाला जो है पूरी तरीके से जहां-जहां फैला है, इसको लेकर के जांच एजेंसियां जांच कर रही है।